एलो फ्रेंज मैं हूर अवीश और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और आज हम बात करेंगे टीम इडिया के फॉर्मर कैप्टन और चे नहीं सुपर गिंग्स के कैप्टन महेंदर सिंग गूनी की और आपको बताएंगे कि CSK की तैयारिया कैसी चल रही है आईपिल सीजन 12 के लिए जिसका फर्स फेस तो खिला गया था इंडिया में लेकिन सेकंड फेस जो है वो UAE में होने वाला है इसके बारे में मैं आपको डीटिल से बताऊंगा लेकिन आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्स्राइब करें बैल आइकन को दबाना ना बुले ताकि सबसे पहले नोकिफिकेशन दूस्तों आप तक पहुँचे तो जब यह बात करते हैं एमेस घुनी की और जैसा कि आप जानते हैं कि आइपिल 12 का जो फर्स फेस था वो इंडिया में आजिद वह था और उसमें CSK की पॉफरमेंस बहुत जबर्दस रही थी साथ में से पांच वकाबले CSK ने जीटे थे और अज़र डैली नेक एक एक्स्रा मैच नहीं खेला होता तो पॉइंट सिबल के चॉप पर होती CSK की लगी जैसा आप जानते हैं कि COVID की बज़े से जो फर्स फेस था उसको सस्पैंड कर दिया गया और अब सेकंड फेस का जो आयोजन है वो UAE में होना है 19 सितंबर से 15 अक्टूबर के बीच में और इसकी भी सबसे खास बात यह है कि चैने सूपर किंग्स वो सबसे पहली टीम की जो की तैयारियों के लिए वहाँ पहुंची मुंबई इंडियन्स के साथ और उन्होंने अपनी जो क्वारिंटाइन का पीरेड होता है उसको बेदाने के बाद अपनी तैयारिया भी दोस्तो शूब चाहती और जो उनका प्रै जानते हैं कि धोनी जो है वो लोर ओडर याने की 5-6-7 इस पोजिशन पर ही बलेबासी करना पसंद करते हैं तो ऐसे में महेंदर सिंग धोनी को भी यह पता है कि जब उनकी बैटिंग आएगी तो उनकी टीम को दरकार होगी रन रिट को बढ़ाने की या फिर एक्सिलेरेट करने के और इसके बहुत जरूरी है कि धोनी के बले से चखके निकले क्योंकि वो अपनी टीम के सबसे एहम खिला रही है कि धोनी का बला जब भी चलता है उनकी टीम को जीत मिलती है चाहे CS के चेस कर रही है या फिट CS के पहले बैटिंग कर रही है और Overs कम बचे हैं ऐसे मे कि जो 2nd phase के ला जाएगा उसके लिए धोनी ने अपनी तयारियां पूरी कर ली है और हम देख सकते हैं कि महिंदर सिंग धोनी जो है वो लंबे लंबे चखके लगाते में नजर आएंगे तो दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा वीडियो पसंद आया तो से लाइक करें ज जान करें कि लिए आप मेरे चैनल को सब्स्क्राइब कर सकते हैं